हेलो भाई, राम राम, क्या हाल है? बढ़िया, सारे लोग ठीक होंगे। पेपर कैसा हुआ सबका? बहुत अच्छा हुआ भाई। मैं मनदीप कुदारा आप सभी का स्वागत करता हूँ ईवीएस के इस सेशन में। भाई वैसे तो जो बोला रखा था वही हुआ है ईवीएस के अंदर, बाकियों में तो देखो चीज़ें गलत हो रही है बच्चों के साथ, <clears throat> उसके अंदर <clears throat> लैंग्वेज वगैरह के अंदर दिक्कत हुई है, लेकिन ईवीएस में कोई दिक्कत नहीं हुई थी। ईवीएस वही आया जो उन्होंने बोला हुआ था, ईवीएस बिल्कुल वही आया जो सिलेबस में दिया हुआ था और वही आया जो हम लोगों ने पढ़ा है। ठीक है, जो बच्चे मेरे से पढ़ते हैं, मेरे साथ रेगुलर जुड़े हुए हैं, वो भली भांति जानते हैं <clears throat> कि हम लोगों ने हर एक सेक्शन को कवर किया हुआ था। जो प्रैक्टिस मैंने करवाई थी, जो समझ बच्चों के अंदर डेवलप हो रखी थी, उस समझ के हिसाब से सब बच्चों का बहुत बढ़िया फीडबैक है और सब बच्चे बहुत खुश हैं ईवीएस से। हाँ, अंग्रेजी और हिंदी से अभी भी दुखी है तो वो सबके लिए है भाई। <clears throat> खैर, हमारा काम है, <clears throat> मेरा काम है सोल्व करवाना, मैं सोल्व करवा रहा हूँ कि कैसे कैसे सवाल आए हैं ईवीएस के अंदर। आइए देखते हैं। <clears throat> सबसे पहला क्वेश्चन है, पैडागोजी से ही सवाल आया है। सवाल में कह रहा है अपने से, <clears throat> ये कह रहा है शिक्षक ईवीएस शिक्षण में स्वदेशी ज्ञान और दृष्टिकोण को समग्र रूप से कैसे एकीकृत कर सकते हैं। How can teach inclusively integrated indigenous knowledge and perspectives into the EVS teaching. EVS teaching में कैसे उनको इंटीग्रेट कर सकते हैं, आ, स्वदेशी जो नॉलेज होती है, इंडिजिनस जो नॉलेज होती है और <clears throat> और उनके जो पॉइंट ऑफ व्यू है, पर्सपेक्टिव्स है, उनको किस तरीके से इंटीग्रेट कर सकते हैं। पहला कह रहा है बच्चा, पाठ्यक्रम डिजाइन में एकरूपता के रूप में स्वदेशी दृष्टिकोण की उपेक्षा करना। उपेक्षा करना मतलब नेग्लेक्ट करना बच्चा, नहीं ये बात तो गलत है, ये इंटीग्रेटेड करने की बात कर रहे हो और आप नेग्लेक्ट करने की बात कह रहे हो, तो कहानी बात कुछ बनी नहीं है भाई। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, गलत आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई। दूसरा कह रहा है सीखने के अनुभव को समृद्ध करने के लिए स्वदेशी ज्ञान, सांस्कृतिक प्रथाएं और दृष्टिकोण को सक्रिय रूप से खोजने और एकीकृत करने में क्या कर सकते हैं टीचर, उसको हेल्प कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं। यानी by proactive seeking and integrated indigenous knowledge, cultural practice and perspectives to enrich the learning experience. Learning experience को एनरिच करने के लिए, अधिगम को बढ़ाने के लिए बच्चा जो अध्यापक है वो इन सभी चीजों को एक साथ इंटीग्रेट करता है। ऑप्शन दो बिल्कुल सही है, बाकी तीन भी पढ़ लेते हैं। By exclusive prioritization mainstream scientific perspectives, नहीं बच्चे, वैज्ञानिक दृष्टिकोण को जो है मुख्य रूप से नहीं जोड़ना चाहिए, सिर्फ वैज्ञानिक दृष्टिकोण नहीं, हमारा कल्चरल, सामाजिक सारी चीजें इंक्लूड होती है। अगला है विविधता का सम्मान करने के बजाय, नहीं सर, डाइवर्सिटी को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, तो बाकी सारे के सारे गलत है बच्चा। ऑप्शन नंबर दो जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। पेपर थोड़ा सा लेंदी है, चीजों को पढ़ने में थोड़ा समय लग रहा है, इसीलिए आपको टाइम थोड़ा सा हो सकता है कि कम बचा होगा आपके पास, क्योंकि वही पैडागोजी आई थी और पैडागोजी आई थी तो ऑफकोर्स बच्चा लेंदी होगा पेपर। ये तो सिंपल सी मतलब।
अंडरस्टूड है ये बात तो, है ना। चलो भाई अगला सवाल है, कह रहा है कोई ताप विद्युत संयंत्र आमतौर पर कोयले या तेल क्षेत्र के पास ही क्यों स्थापित किए जाते हैं। अंग्रेजी में बात करें तो why are many thermal power plants typically set up near the coal and oil fields. अब सिंपल सी बात है, आप सब लोग जानते हैं क्यों पास किए जाते हैं, ताकि उन्हें इजीली क्या मिल जाए बच्चा, जो उनको उनके लिए एज ए फ्यूल इस्तेमाल किया जाता है, कच्चा जो ईंधन इस्तेमाल किया जाता है वो इजीली अवेलेबल हो जाए, है ना। तो कह रहा है कोयला और पेट्रोलियम की अधिक आसानी से ट्रांसपोर्टेशन करने के लिए, ताकि हमें ट्रांसपोर्टेशन जो है ना वो आसानी से हो जाए, इसीलिए इसका इस्तेमाल करते हैं बच्चा। बाकी के तीनों ऑप्शन जो है वो बिल्कुल भी अप्रोप्रिएट नहीं है। पहला कह रहा है जीवाश्म ईंधन के जलने से होने वाले प्रदूषण को, अरे पास होने से प्रदूषण दूर होने से क्या मतलब बनता है, दक्षता थोड़ी ना सुधार सकते, पास होगा तो क्या एफिशिएंसी बढ़ेगी, नहीं। बिजली उत्पादन में पानी की आवश्यकता को कम करने, कैसे बात करते हो सर, वो इसीलिए उनके पास किए जाते हैं क्योंकि उनके ट्रांसपोर्ट के अंदर क्या हो सके, आसानी हो जाए, इसीलिए बच्चा उनको पास। सिंपल सी बात है, इसमें कोई लॉजिक, सिंपल लॉजिक कोई लगाएगा इंसान तो भी कर देगा, इसमें मेरा पढ़ाया और किसी और का पढ़ाने का कोई मतलब ही नहीं है, सिंपल लॉजिक है। <clears throat> दूसरा जो कह रहा है भाई मेरे, ये कह रहा है कि ईवीएस शिक्षण के संदर्भ में मापन का तात्पर्य क्या होता है, ठीक है। ये कह रहा है in the context of EVS what does scaffolding refers to. बच्चे ये हम लोग पेडागोजी के अंदर कई बार पढ़ते हैं, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है gradually reducing support as student gain skill and knowledge. जब बच्चा स्किल और, अ, नॉलेज जो है वो गेन करने लग जाता है तो टीचर जो है धीरे धीरे अपनी समर्थन वापस कर लेता है, दिस इज कॉल्ड स्कैफोल्डिंग, ठीक है। पेड-, पेडागोजी के अंदर हर जगह ही आता है, सिर्फ ईवीएस में नहीं, कहीं भी, ठीक है ना। इसका मतलब ये होता है कि भाई देखो, जैसे कि बच्चे को हमने क्या दिया, कुछ सपोर्ट प्रोवाइड की कुछ सीखने में, जैसे जैसे बच्चा सीखने लगा, अब छोटा बालक होता है, जब वो चलना शुरू करता है तो हम उसे उंगली पकड़ के, दोनों हाथ पकड़ के चलना सिखाते हैं। धीरे धीरे हम लोग एक हाथ छोड़ के एक हाथ पकड़ के चलना सिखाते हैं, फिर एक उंगली पकड़ के चलना सिखाते हैं, फिर उसको हाथ छोड़ के बिल्कुल उसके पास पास चलना सिखाते हैं। दिस इज कॉल्ड स्कैफोल्डिंग, ठीक है ना। हाँ, सिंपल सी भाषा में बात बताएं। अगला कह रहा है बच्चा कॉलम ए और कॉलम बी के अंदर कुछ चीजें दी गई है इन्होंने, ठीक है। ये भी बच्चा मैंने आपको पेड स्टूडेंट वालों को कहता था कि ये पुराने वाला सिलेबस जो है ये भी आपको पढ़ना चाहिए, है ना। बार बार टॉपिक के बकायदा नाम लिख के बोलता था कि ये टॉपिक भी आप पढ़ लो, और वहीं से सवाल देखो आ गया है, ठीक है, बस आ गया है, मैंने कहना है तो मेरे को पता चलता है, नहीं पता चलता, बस आ गया है, क्योंकि चीजें सारी पढ़ दी थी हमने, वो भी पढ़ दिया था, नया भी पुराना भी सब पढ़ दिया था। तो प्रोटीन, चीनी, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, खनिज, और इधर बच्चा इनके कुछ सोर्स मतलब नाम दिए गए हैं, विटामिन, कैल्शियम, ऊर्जा, दाल, ग्लूकोज। यहां पर दिया गया है कि कॉलम बी के अंदर कौन सी परिभाषा कॉलम ए में खनिज से मेल खाती है। ओके, खनिज यानी कि मिनरल्स, तो इसमें मिनरल कौन सा ये देखना है आपको, मिनरल कौन सा बच्चा इसके अंदर बताओ, क्या विटामिन मिनरल है, कैल्शियम है, एनर्जी है, दालें हैं, ग्लूकोज है। तो ऑफ कोर्स बच्चा calcium is the mineral, simple सा आंसर था। तो क्या आएगा बच्चा, कैल्शियम। कैल्शियम क्या है भाई, मिनरल है, बाकी सब अलग अलग है, है ना। <clears throat> कैल्शियम क्या है, मिनरल। ओके।
अगला कह रहा है एक परिस्थितिकी तंत्र, एक इकोसिस्टम के अंदर क्या होता है मेरे भाई, एक इकोसिस्टम के अंदर क्या होता है, ऊर्जा का प्रवाह एक दिशा में होता है, एनर्जी का फ्लो यूनिडायरेक्शनल होता है, बिल्कुल होता है बच्चा, टेन परसेंट लो आप लोगों ने जाना ही होगा, ठीक है, टेन परसेंट लो जो होता है एनर्जी का जो फ्लो होता है वो यूनिडायरेक्शनल होता है, एक ही दिशा में होता है, ठीक है। लेकिन जो मिनरल का फ्लो होता है ना, जो मटेरियल्स, मटेरियल्स का फ्लो होता है वो साइक्लिक होता है, ठीक है, हाँ, the materials flow is cyclic, cyclic होता है ना, हाँ, पहला और तीसरा सही आ जाएगा बच्चा, है ना, पहला और तीसरा जो है वो सही आ जाएगा, ठीक है, पहला और तीसरा, फर्स्ट एंड थर्ड कहाँ गया, पहला और तीसरा बच्चा सही आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि बच्चा ऊर्जा का फ्लो एक ही दिशा में होता है, दस परसेंट दस परसेंट, और भाई सामग्री जो होती है, सामग्री मतलब मटेरियल, ये साइक्लिक होता है, ठीक है, carbon cycle, nitrogen cycle, sulphur cycle पढ़े हम लोगों ने, बायोलॉजिकल, बायोकेम, बायोजियोकेमिकल साइकिल्स, तो ये आ जाएगा बच्चा। अगला है एनईपी 2020 के संदर्भ में ईवीएस शिक्षण में अनुभवात्मक शिक्षा की क्या भूमिका है। In the context of NEP 2020 what is the role of experiential जो लर्निंग इन ईवीएस टीचिंग, क्या होता है बच्चा, इसके अंदर क्या होता है, ईवीएस शिक्षण में अनुभवात्मक शिक्षा को हतोत्साहित किया जाता है बच्चा, ये कह रहा है इनको डिक्रेज किया जाता है, नहीं सर, इसको तो हम एनकरेज करते हैं ना, डिक्रेज थोड़ी ना करते हैं। दूसरा कह रहा है अनुभवात्मक शिक्षा केवल विज्ञानी विषयों के लिए, नहीं नहीं सर, ओनली साइंस के लिए ही एक्सपेरिमेंट जरूरी नहीं होते बच्चा, रियल लाइफ में भी चीजें बहुत सारे अनुभव होते हैं, ये भी बात गलत है। दूसरा है अनुभवात्मक शिक्षा को प्रोत्साहित किया जाता है और ईवीएस शिक्षण का अधिगम एक महन अहम हिस्सा है भाई। एक्सपेरिमेंटल जो लर्निंग है ना, इसको एनकरेज किया जाता है क्योंकि यह ईवीएस के अंदर बच्चा एक हिस्सा है। हम लोग कई बार जब पीवाईक्यूज में आपको CTET के पढ़ा रहा था क्लासेज में, तो वहां पर कई बार ये चीजें आई थी कि हम लोग अनुभव के आधार पर शिक्षा जो ग्रहण करते हैं, और एनईपी 2020 यही कहता है। इसीलिए एनईपी 2020 ने, मैं बार बार कहता था कि सिलेबस को रिड्यूस किया है भाई। अभी आप लोग देखेंगे स्कूलों में ना सिलेबस को रिड्यूस किया गया है, इसीलिए किया गया है कि बच्चा ना रियल लाइफ एक्सपीरियंस से चीजों को सीख पाए, बच्चा रटकर सीखने वाली पद्धति को भूल जाए, बोझ ना बने बच्चों के ऊपर, इसलिए बच्चा को एक्सपेरिमेंट चीजें सीख पाए। तो ऑप्शन नंबर तीन आपका सही हो जाएगा। अगला सवाल कह रहा है किसी स्थिति के लिए ऊर्जा का स्रोत चुनते समय कौन से कारक निर्णय के सबसे अधिक प्रभावित करते हैं बच्चा, डिसीजन को सबसे अधिक जो इफेक्ट करते हैं वो कौन से कारक होते हैं। आपको सोर्स ऑफ एनर्जी जो पढ़ाया था ना मैंने, उसमें भी बात बताई थी कि सोर्स ऑफ एनर्जी का कोई भी आपको सोर्स चुनना है, आपको सिलेक्ट करना है, तो सबसे अधिक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आप क्या देखेंगे।
पहला कह रहा है स्रोत के कारण होने वाली पर्यावरण क्षति, मतलब the environment damage cause by the source. बिल्कुल बच्चा, सबसे पहली चीज यही देखेंगे कि जो हम सोर्स इस्तेमाल कर रहे हैं वो हमारे पर्यावरण को कितना डैमेज कर रहा है, है ना। बाकी चीजें सोर्स से ऊर्जा का निकलने में आसानी नहीं सर, ये भी प्रौद्योगिकी दक्षता, टेक्नोलॉजी एफिशिएंसी, ऊर्जा निष्कर्षण का अर्थशास्त्र, इकोनॉमिकली सारी चीजें देखेंगे भाई। ये देखो ये चीजें हैं, ऐसी बात नहीं कि इन चीजों को नहीं देखेंगे, देखेंगे, लेकिन सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट चीज यही है कि भाई पर्यावरण के लिए कितना नुकसानदायक है, पहली चीज यही है, है ना। वैसे भी पर्यावरण पढ़ रहे हैं तो यही चीज होगी। अगला कह रहा है बादल निर्माण होना, वर्षा होना, खारे पानी से ताजा पानी का निर्माण हो जा जैसी प्राकृतिक घटनाओं में कौन सी अवधारणा पेश की गई है बच्चा, कौन सी अवधारणा पेश की गई है बताओ, कौन, कौन सी अवधारणा? संस-, अ, ये कह रहा है ऑक्सीकरण और अपचयन प्रक्रिया, संसाधनों की संतृप्ति और असंतृप्ति, ठीक है, या धातु, कांच और लकड़ी का जो बिहेवियर होता है, the irreversible change in substances, पदार्थों के अंदर अपरिवर्तनीय परिवर्तन, the irreversible change in substances. नहीं बच्चा, इसके अंदर ना, अ, concept of introducing the natural process that cloud formation, बादल बनना, बारिश होना, creation of fresh water from, uh, saline water, oxidation and reduction reactions. भाई इसमें थोड़ा सा मेरे को कंफ्यूजन है, देखता हूं मैं क्या होगा, ठीक है, गलत नहीं करना, ठीक है, नहीं आ रहा दिमाग में। एनईपी 2020 ईवीएस शिक्षण में मूल्यांकन विधियों को कैसे प्रभावित करता है? ये कह रहा है it enforce the standardise assessment exclusively. नहीं सर, ये तो गलत बात है। यह पर्यावरणीय अवधारणाओं के बारे में छात्रों की समझ को मापने के लिए प्रमाणिक मूल्यांकन को बढ़ावा देता है। It promotes the authentic assessment to grace to gauge students understanding of environmental concepts. बिल्कुल बच्चा, ये पर्यावरणीय अवधारणाओं में छात्रों की समझ को, समझ को मापने के लिए प्रमाणिक मूल्यांकन को बढ़ावा देता है, जो बच्चों की अंडरस्टैंडिंग मापता है बच्चा, है ना। दूसरा कह रहा है कि बच्चा इस डिस्करेज करता है, नहीं करता, या स्मरण आधारित मूल्यांकन पर केंद्रित करता है, मेमोराइजेशन पर केंद्रित करता है। ना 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 ना, मेमोराइजेशन का कोई मतलब नहीं है, यही होगा बच्चा। अगला कह रहा है यदि आप वस्तुओं को वर्गीकृत करने के लिए, मतलब क्लासिफाई करने के लिए चुंबक आकर्षण के गुण का प्रयोग करना चाहते हैं, है ना, मैग्नेट के अट्रैक्शन का प्रयोग करना चाहते हैं, तो लकड़ी और लोहे की मेज के परिणामों के बारे में आपकी क्या राय होगी, कौन सी चीज आप लोग, अ, एक्सपीरियंस करेंगे उसके अंदर। मतलब चुंबक है, ऑब्वियस सी बात है सर, लोहे को चुंबक खींचेगा और लकड़ी को नहीं खींचेगा, सिंपल सी बात है, लोहे को अट्रैक्ट करेगा और लकड़ी को अलग अट्रैक्ट नहीं करेगा। तो इस लिहाज से हम चीजों को दो भागों में क्लासिफाई कर देंगे, बोलो हाँ या ना। एक वो जो चुंबक के द्वारा अट्रैक्ट किए जाते हैं, एक वो जो चुंबक के द्वारा अट्रैक्ट नहीं किए जाते। तो वही कह रहे हैं लकड़ी और लोहे की मेजों को हम लोग अलग-अलग समूहों में डिवाइड कर देंगे बच्चा, ठीक है।
लकड़ी की मेज आकर्षित होगी जबकि लोहे की नहीं होगी, ऐसा कोई ऐसा भी नहीं है, ठीक है। एक ही समूह में होगी, अलग बात है। लकड़ी और लोहे की दोनों में जो चुंबक को प्रतिकर्षण होगा, नहीं सर, ये बात सही होगी। हम दो चीजों में उसको क्लासिफाई कर देंगे, एक वो जो चुंबक के द्वारा अट्रैक्ट होते हैं, एक दूसरे जो चुंबक के द्वारा अट्रैक्ट नहीं होते सब, ठीक है ना। चल, बहुत आसान पेपर आया हुआ था, बहुत आसान। अगला सवाल कह रहा है बच्चा, पर्यावरण संरक्षण के बारे में पढ़ाते समय सीखने की प्रक्रिया में सहानुभूति का क्या रोल है बच्चा, एम्पैथी का क्या रोल है। आपको पर्यावरण संरक्षण एनवायरमेंटल कंजर्वेशन पढ़ाते समय आप बच्चों को एनवायरमेंटल कंजर्वेशन पढ़ा रहे हैं, what role does empathy play in the learning process? Learning process में एम्पैथी जो है वो क्या रोल प्ले करती है। पहला कह रहा है empathy is not relevant to EVS teaching. क्यों नहीं है बच्चा, पर्यावरण के प्रति एम्पैथी होगी अपनी, तभी हम लोग चीजों के प्रति अपना अपनापन देख पाएंगे ना, संरक्षण करेंगे पर्यावरण को तभी तो बचाएंगे। दूसरा कहता है सहानुभूति पर्यावरण समस्याओं के वस्तुनिष्ठ विश्लेषण में बाधा डालती है। क्यों डालती है बच्चा, गलत बात है सर। तीसरा कह रहा है empathy discourage student from taking action. नहीं सर, ऐसा भी नहीं है, एम्पैथी तो एनकरेज करती है अच्छे एक्शन लेने के लिए, तो एक ही बच गया बच्चा। पर्यावरणीय मुद्दों के सभी हितकारी दृष्टिकोण को समझने के लिए सहानुभूति की आवश्यकता होती है, ठीक है। एनवायरमेंट के लिए कौन-कौन से जो, अ, इश्यूज हैं इनको समझने के लिए आपके अंदर एम्पैथी होना जरूरी है, सहानुभूति होना जरूरी है पर्यावरण के प्रति। यही ईवीएस का मेन उद्देश्य होता है साहब, ठीक है ना। चलो बच्चा, चलो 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 चलो, ये कह रहा है what does the main categories of impurities found in sewage? Sewage में पाई जाने वाली अशुद्धियों की मुख्य श्रेणी में कौन-कौन सी चीजें आती है? सीवेज के अंदर बच्चा ठोस और तरल पदार्थ भी होते हैं अशुद्धियों के अंदर, और कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ भी होते हैं। हम्म, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक इंप्योरिटीज, दोनों प्रकार की इंप्योरिटीज होती है बच्चा। सॉलिड और लिक्विड मटेरियल्स भी होते हैं। कौन सा आना चाहिए भाई, इन दोनों में से ही सही है। पेपर वाला कौन सा मानेगा वो पता नहीं बच, बट दोनों ही चीज़ है सही है, ठीक है। ज़्यादातर पेपर वाला यही इसको मानने की संभावनाएं हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा डिटेल में बच-, पेपर वाला नहीं जाएगा। डिटेल में जाएगा तो ये साइंटिफिक तरीके से ये सही है, अदरवाइज तो ये सही है। वो देखते हैं पेपर वाला क्या मानता है, ठीक है ना। हम्म। बाकी पहला और तीसरा तो चौथा तो नहीं आएगा। विभिन्न क्षेत्रों में अद्वितीय पर्यावरणीय चुनौती और अवसरों का समाधान के लिए शिक्षक ईवीएस शिक्षण को कैसे अपना सकते हैं? How can teach adapt EVS teaching to address the unique environmental challenges and opportunities in different region? अलग-अलग रीजन में कैसे अपना सकते हैं बच्चा इन चैलेंजेस को, ठीक है। पहला कह रहा है पर्यावरण शिक्षा के लिए सभी के लिए उपयुक्त दृष्टिकोण का उपयोग करें, by using the all approach of environment education. दूसरा कह रहा है by ignoring the regional differences. नहीं नहीं सर, इग्नोर तो नहीं करना पड़ेगा, गलत बात। By अगला कह रहा है तीसरा, पर्यावरण मुद्दों में छात्रों की स्थानीय संदर्भ और केस स्टडी में शामिल करके, by in collaborating local context, case studies and involving students in local environment issues. बिल्कुल क्षेत्रीय पर्यावरणीय चिंताओं पर चर्चा करने से बचकर, यह भी नहीं है। ऑप्शन नंबर तीन जो है बच्चा वो ज्यादा अप्रोप्रिएट लग रहा है, है ना। किसी विशेष अगर क्षेत्र के बारे में बता रहा है तो पर्यावरणीय मुद्दों जो वहां के लोकल एनवायरमेंटल इश्यूज हैं उनको शामिल करके छात्रों को स्थानीय संदर्भ, लोकल एनवायरमेंटल इश्यूज और केस स्टडी में शामिल करके जो है ईवीएस को अच्छे तरीके से वो बच्चों को समझा सकते हैं, बच्चों को पढ़ा सकते हैं, राइट। ओके, ये कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से विटामिन किसी बीमारी या सही ढंग से मेल नहीं खाता। अच्छा अच्छा अच्छा, ह्यूमन डिजीज वाला चैप्टर से सवाल आया हुआ है। ये कह रहा है विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, दैट्स ग्रेट, बिल्कुल सही है। विटामिन डी से रिकेट्स होता है, विटामिन ए से रतौंधी नाइट ब्लाइंडनेस होता है, सही बात है। विटामिन के से बच्चा अपना ट्यूबरक्लोसिस नहीं होता, ट्यूबरक्लोसिस तो बच्चा अपना आ, बैक्टीरिया से होता है। किससे होता है? ट्यूबरक्लोसिस तो बच्चा अपना बैक्टीरिया से होता है। विटामिन के की कमी से तो बच्चा ब्लड क्लोटिंग नहीं होता, रक्त का थक्का नहीं जमता बच्चा, है ना। इससे तो क्या नहीं होता, ब्लड क्लोटिंग नहीं होता, रक्त का थक्का नहीं जमता। तो option four is the right answer, यही गलत है, बाकी सब सही है। अगला है बच्चा, वायु का निम्नलिखित में से कौन सा घटक, कौन सा कंपोनेंट सब वायुमंडल में सबसे बड़ी मात्रा में मौजूद है? <laughs> सबको पता है सर, वायुमंडल में नाइट्रोजन सबसे बड़ी मात्रा में मौजूद है। ठीक है, अगला सवाल है बच्चा। अगले सवाल में कह रहा है ईवीएस रोल प्लेइंग एक्टिविटी जो है, गतिविधि है, इसकी सफलता सुनिश्चित करने के लिए शिक्षकों को क्या करना चाहिए? ठीक है, ये कह रहा है in the EVS role play activity what should teachers do to ensure its success. ये अच्छी तरह से सक्सेसफुल हो जाए, ठीक है, रोल प्ले एक्टिविटी के लिए टीचर्स को क्या करना चाहिए? पहला कह रहा है छात्रों को कार्य और निर्णय का अप्रत्यक्ष प्रभाव डालना चाहिए। ठीक है, अच्छा, छात्रों के अनुसरण करने के लिए एक कठोर स्क्रिप्ट प्रदान करनी चाहिए। ठीक, छात्रों को विभिन्न भूमिकाएं तलाशने और अपने निर्णय स्वयं लेने की अनुमति देना चाहिए। छात्रों को सक्रिय रूप से भाग लेने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए। क्यों? हतोत्साहित नेगेटिव वर्ड होता है सर, ये नहीं आएगा। ऑप्शन ए सही आ जाएगा बच्चा। ऑप्शन नंबर तीन, allow students to explore various roles and make their own decisions. ये बच्चों के ऊपर छोड़ देना चाहिए, बच्चों को डिफरेंट डिफरेंट रोल देने और ये निर्णय खुद के ऊपर सोच देना चाहिए। बच्चा अपनी अंडरस्टैंडिंग का इस्तेमाल करेगा और रोल प्ले के अंदर जो उसको अच्छा लगता है, जिसमें उसका इंटरेस्ट है, वो रोल प्ले बच्चा करेगा। दैट्स ग्रेट. ओके, अगला सवाल। पेडागोजी आई है भाई, बहुत सारी पेडागोजी आई है, क्या बात है।
अगला सवाल है, सद्भाव और समझ को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न खाद्य प्राथमिकताओं की सराहना करने की अवधारणा को दैनिक जीवन में कैसे लागू किया जा सकता है? पहला कह रहा है how can the concept of appreciating different food preference by applied in daily life to promote harmony and understanding. कैसे कर सकते हैं बच्चा? ये कह रहा है इस बात पर जोर देकर कि सबकी पसंद और नापसंद एक जैसी होनी चाहिए। क्या बात कर रहे हो सब, सवाल का ऑप्शन ही बेतुका है। विभिन्न व्यंजक, अलग-अलग जो फूड होते हैं, की खोज को साझा करें, खोज रिसर्च करें उनकी, उनको साझा करें, एक दूसरे के साथ शेयर करें और दूसरे के भोजन के विकल्पों का सम्मान करें, रिस्पेक्ट करें। अलग-अलग प्रकार के जो भोजन है हमारे देश में आपको पता ही है। खाने को लेकर होने वाले झगड़ों से बचने के लिए परिवार और दोस्तों के साथ खाना न खाएं। क्या बात कर रहे हो सर, इसके ऑप्शन को एलिमिनेट करोगे ना तभी आपके आंसर सही हो जाएंगे बच्चा। अगला कह रहा है भोजन विकल्पों पर सांस्कृतिक और क्षेत्रीय विविधताओं को नजरअंदाज करें। नहीं सर, एक्सेप्ट करना चाहिए, नजरअंदाज क्यों करना चाहिए? तो ऑप्शन नंबर दो आपका सही हो जाएगा, बाकी सारे के सारे ही नेगेटिव आंसर है, है ना। यस सर, <clears throat> आगे बढ़ रहे हैं भाई। ये कह रहा है पौधों और जानवरों, पौधों और जानवरों और सूक्ष्म जीवों की सभी प्रजातियां सहित पृथ्वी पर जीवन की विविधता जो होती है बच्चे, जहां पर बहुत सारे जीव जंतु, पेड़ पौधे, सूक्ष्म जीव एक्स्ट्रा एक्सेट्रा एक साथ रहते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं मेरे बच्चे? उसे हम कहते हैं बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता कहा जाता है उसे। क्या कहा जाता है? जैव विविधता, बायोडाइवर्सिटी कहा जाता है। बच्चा अच्छी, जो बच्चा CTET की तैयारी कर रहा है ना, CTET के लिए, CTET आपको पता है जनवरी में होने वाला है 2024, इसके लिए बच्चा Achievers Academy App के ऊपर, ठीक है, Achievers Academy App के ऊपर अपना एक ईवीएस स्पेशल बैच है, जो भी बच्चा इंटरेस्टेड है वो ज्वाइन कर सकता है। अभी फोकस हम लोग CTET 2024 पर रहेगा। जो भी बच्चा CTET 2024 में स्पेशल ईवीएस की तैयारी करना चाहता है, Achievers Academy App के ऊपर आप जा करके अपना ईवीएस स्पेशल बैच में एनरोल कर सकते हैं। तो इसे क्या कहते हैं बच्चा? बायोडाइवर्सिटी कहते हैं, ठीक है। <clears throat> अगला कहता है भाई, ऊर्जा स्थानांतरण का 10% नियम लिंडर, लिंडरबैन ने किस वर्ष दिया था? ओ हो हो हो, किस वर्ष दिया था भाई? 1942 में दिया था ये, है ना। कब दिया था? 1942 में, 10% लो 1942 में दिया था। सर ये साल पूछ के थोड़ा सा गड़बड़ इन्होंने किया है, कौन याद रखेगा बताओ सारी सालें। खैर कोई बात नहीं, एक आध सवाल तो होना भी चाहिए, बनता भी है, है ना। अगला सवाल है, स्कूल के रास्ते में घने जंगल से गुजरते समय प्राथमिक संवेदी अनुभव क्या है? पहला आप कैसा, क्या अनुभव करेंगे? आप स्कूल के रास्ते से जा रहे हैं जंगल के रास्ते से, तो पहली चीज आप क्या अनुभव करेंगे? पहला कह रहा है पत्तों से छनकर आती तेज धूप, बिना किसी प्राकृतिक ध्वनि के पूर्ण मौन, साइलेंस, पेड़ों के, पैरों के नीचे पत्तों की सरसराहट, या बच्चा विभिन्न पक्षियों की और प्राणियों की आवाजें। सर पहली चीज तो यही महसूस करेंगे हम लोग, विभिन्न पक्षियों और प्राणियों की आवाजें, ठीक है ना। ओके, कई बार ये भी ऑप्शन में आ सकता है, इसको भी मानता है कई बार पेपर, लेकिन यहाँ पर ये सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट होता है।
जब ऑप्शन में ये नहीं होता तो पत्तों की सरसराहट भी होती है बच्चा, है ना। खैर वो वहां पर ऐसा नहीं था। ईवीएस में रचनावादी शिक्षण का प्रमुख सिद्धांत निम्नलिखित में से कौन सा है? What, which of the following is a key principle of constructivist teaching in EVS? क्या है बच्चा बताओ शाबाश। पहला है शिक्षक केंद्रित शिक्षण, ओ हो हो नहीं सर। सीखने की प्रक्रिया को निष्क्रिय एक छात्र, इनएक्टिव छात्र का रोल नहीं होता बच्चा, पैसिव स्टूडेंट नहीं चाहिए होता, एक्टिव चाहिए होता है। दूसरा समस्या समाधान और अन्वेषण की सक्रिय संलग्नता, मतलब active engagement in problem solving and exploration. Option number C जो है, तीन जो है आपका सही हो जाएगा। रट कर याद करना यह भी गलत बात होती है ईवीएस पेडागोजी के अंदर। ओके, अगला सवाल है बच्चा, आलोचनात्मक सोच और पूछताछ आधारित शिक्षा का प्रोत्साहित करने के लिए ईवीएस की कौन सी शिक्षण विधि जो है सबसे अधिक प्रभावशाली है? Which teaching approach is most effective in EVS to encourage critical thinking and inquiry based learning? कौन सी बच्चा जो है वो सबसे ज्यादा प्रभावशाली है? तो अनुभवात्मक शिक्षा और चर्चाएं, ये सबसे बढ़िया है सर। बाकी तो है ही नहीं सर, स्टैंडर्डाइज टेस्टिंग भी नहीं है, व्याख्यान लेक्चर बेस्ड इंस्ट्रक्शन नहीं होता सर, ठीक है, शिक्षण केंद्रित भी नहीं होता, यही होता है। ऑप्शन को देखेंगे तो भी हट जाएगा सर, बाकी के सारे ऑप्शन जो हट जाएंगे। एक्सपेरिमेंटल लर्निंग जो होती है बच्चा एंड डिस्कशन, ठीक है, ओके। अगला कह रहा है बच्चा, पत्तियों की विशेषताओं की पहचान करते समय निम्नलिखित में से कौन सी आपकी जो इंद्रिय है, सेंस है, उसका पता होना चाहिए। पत्तियों के बारे में जान कर रहे हैं तो सुनवाई, हियरिंग, स्मेल, गंध, ये अपनी साइड्स की बात है। तो बच्चा ऑब्वियसली बात है, पत्तियों को तो आप देख के ही पहचानेंगे ना। हाँ जी सर, ओके। अगला सवाल कह रहा है बच्चा, ये कह रहा है असमान भोजन वितरण के संदर्भ में सुपोषित बच्चों की तुलना कुपोषण, बीमारी और भूख से पीड़ित बच्चों से करते समय किस मुद्दे पर चर्चा होने की सबसे अधिक संभावना है? पहला कह रहा है in the context of unequal food distribution which issues is the most likely to be discussed when comparing well fed children with those suffering from malnutrition, disease and hunger. तो किस बात के ऊपर बच्चा अगर इस तरह की चीजों की कंपैरिजन हो रहा है, चीजों को हम बात कर रहे हैं कि भाई हमारे यहाँ पर जो भोजन है वो अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है पूरी तरह से, किसी को तो बहुत ज्यादा मिल रहा है, किसी को कुछ मिल ही नहीं रहा, तो इसमें किस चीज के ऊपर चर्चा होगी बच्चा? स्वास्थ्य सुविधाओं तक पहुंच, बिल्कुल sir. Access to health care facilities, आपकी हेल्थ केयर फैसिलिटी है, स्वास्थ्य सुविधाएं जो है उन तक आपकी पहुंच कैसी है, ठीक है ना।
उन तक आपकी पहुंच कैसी है। तो यही तो वह चीजें वो है, फैसिलिटी आप कितनी पहुंचा पा रहे हैं, सबसे बढ़िया मुद्दा है सर ये, और सबसे गहन मुद्दा भी है ये, ठीक है। सामाजिक तौर पर भी देखें तो ये इनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फूड है ना, ये सबसे बच्चा एक अहम मुद्दा है, एक इम्पोर्टेंट वो है, डिस्कस करने लायक मुद्दा है कि जो पहुंच है भोजन की वो सभी के पास नहीं हो पा रही है बच्चा, है ना। अगला है विश्व में, विश्व के वनों और उनके महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाने वाला 21 मार्च को <laughs> सबको ही पता है सब, है ना। 21 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है बच्चा? विश्व पर्यावरण दिवस। मैं कई बार कहता था, देश से बहुत सवाल आते हैं। वैसे भी सर ये तो सिंपल सा ही था, है ना। पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है सबको पता है, 5 जून है, वेटलैंड दिवस है, भोपाल ट्रेजेडी है तो तुरंत तरता फिरती आज ही का दिन है, ठीक है। तो विश्व वन दिवस वैसे भी वनों के बारे में बता रहा है तो सोचने वाली बात ही नहीं थी। निम्नलिखित में से कौन सा पानी का स्रोत जल स्रोतों के संदर्भ में परिवार के सदस्यों की अवधारणा में सबसे अधिक निकटतम संबंधित है? सबसे अधिक निकटतम में बच्चा तालाब और कुआं, दोनों में कंफ्यूजन है साहब, ठीक है। तालाब भी आ सकता है, कुआं भी आ सकता है, दोनों का एक ही जैसा रोल है परिवार के संदर्भ में। बाकी नदी और समुद्र तो नहीं है जरा। हम लोग फैमिली में हम लोग जो पानी के सोर्स है इस्तेमाल करते हैं तो कुआं भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना तालाब है, मतलब जितना हमारे पास में जितना कुआं पड़ता है उतना ही तालाब पड़ता है। देखो क्या मानता है, वैसे तालाब ऑप्शन में आए तो ना होता तो तालाब लगा के आता, वैसे कुआं भी गलत नहीं है, तो इसमें दोनों ही तरह से संशय है बच्चा। देखते हैं पेपर वाला क्या मानता है, ठीक है। ऐसे सवालों में अब आप खुद सोचो यार, कुआं भी उतना इंपॉर्टेंट जितना तालाब, ठीक है। सीधा परिवार बच्चा, हम लोग पानी, मतलब एक फैमिली है, हम कुएं से भी पानी लेते हैं और बहुत सारी फैमिली बहुत सारे तालाब से भी लेती है। नदी और समुद्रों तो थोड़ा सा दूर हो जाता है सर, ये थोड़ी सी अलग हो जाती है। पानी की अनदेखी विशेषता क्या है? पानी की अनोखी, अच्छा पानी की अनोखी विशेषता क्या है? What is the unique feature about the water? Water का एक यूनिक फीचर होता है बच्चा, जल प्रकृति का मुख्य और अपरिवर्तनीय तत्व है। अच्छा क्यों नहीं, परिवर्तन तो होता है sir. Water has various form and essential for life. ओह, सबसे जीवन जल विभिन्न रूप और यह जीवन के लिए अत्यंत आवश्यक होता है सर, अलग अलग रूप में पाया जाता है और अत्यंत आवश्यक होता है। बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। पानी केवल नदियों और झरनों से ही मौजूद होता है? नहीं सर। पानी मुख्य रूप से दुनिया का दुर्भाग्य का कारण बनता है? नहीं रहे, तो यही हो जाएगा। अगला जो है बच्चा, निम्नलिखित में से कौन सी सामग्री जो है आमतौर पर जंगलों से प्राप्त लकड़ी से नहीं होती? ये सवाल बहुत बार पेपर में आता है ना, बहुत बार आता है ऐसा सवाल। कागज पेड़ पौधों से मिलता है, माचिस की तिलियां हैं, प्लाईवुड है, थर्मोकोल नहीं मिलता। सिंपल सी बात, सिंपल कहानी।
अगला सवाल है बच्चा, ईवीएस शिक्षण में क्षेत्र भ्रमण, क्षेत्र भ्रमण मतलब आप लोग ले गए उनको फील्ड विजिट पे ले गए, और व्यवहारिक गतिविधियों का क्या महत्व है। क्षेत्र भ्रमण और मतलब आप ले गए कहीं घुमाने के लिए, है ना, फील्ड ट्रिप पे ले गए बालकों को, और जो व्यवहारिक गतिविधियां होती है उनका क्या महत्व है। पहला कह रहा है they are not recommended due to the logical challenge, तार्किक चुनौतियों के कारण उनकी अनुशंसा नहीं की जा सकती। क्यों? वे छात्रों को व्यवहारिक अनुभव और पर्यावरण अवधारणाओं की गहरी समझ पैदा करते हैं। बिल्कुल सर, क्षेत्र भ्रमण पे लेके जाओगे ना तो स्टूडेंट्स के अंदर बच्चा हैंड ऑन एक्सपीरियंस है ना, और एक गहरी डीपर अंडरस्टैंडिंग बच्चों के अंदर पैदा होगी सर। बिल्कुल सर, ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर है। अगले ऑप्शन की तरफ भी बात करें तो वे केवल उन्मुख शिक्षित विद्यार्थियों के लिए उपयोगी नहीं, वे सिद्धांतिक चर्चा तक ही सीमित रखा जाना चाहिए। नहीं नहीं नहीं, यही ऑप्शन सही रहेगा बच्चा। बच्चों के अंदर एक्सपेरिमेंटल अनुभव, एक्सपीरियंस बच्चों के अंदर आएगा, जिससे बच्चा जो है पर्यावरण की अवधारणाओं के बारे में गहन अध्ययनता से समझ पाएगा। अगला सवाल बच्चा, निम्नलिखित में से कौन सा पशु स्रोत से प्राप्त नहीं होता, पौधे से प्राप्त होता है? <laughs> तो इसको तो आप बता दोगे भाई साहब, कौन सी ऐसी चीज है जो पशुओं से प्राप्त, सोयाबीन है सर। तो ये आपका पेपर था भाई, आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा। ठीक है, जो बच्चा CTET की तैयारी करना चाहता है वो हमारे कोर्स के साथ जुड़ सकता है। बहुत अच्छा पेपर था, हालांकि वो कुछ इश्यूज वहां पर आए थे लैंग्वेज के अंदर। ईवीएस में कोई दिक्कत परेशानी थी नहीं, जो सिलेबस था वही दिया था, वही पेपर में आया है। अच्छा पेपर आया है, पढ़ने वाले बच्चे के लिए बहुत अच्छा पेपर है। चलिए भाई, thank you so much, bye bye, tata, God bless you, take care, ख्याल रखिएगा।